Hello everyone, my name is Chandan Singh and I am English trainer. Guys, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि क्या डिफरेंस है both of और neither of का, किस सिचुएशन में इसका इस्तेमाल होता है। आइए देखते हैं दोस्तों। गाइस, सबसे पहले बात करते हैं both of की। Both of आपने सुना भी होगा, यूज भी किया होगा। Both of का मतलब है दोनों, यानी कि दो लोगों के लिए होता है। लेकिन बहुत कम ऐसे लोग जानते हैं कि both of का इस्तेमाल हम सिर्फ पॉजिटिव सेंटेंसेस के लिए करते हैं। यानी कि अगर मुझे बोलना है कि वे दोनों बाजार गए हैं, ये पॉजिटिव है, लेकिन वे दोनों बाजार नहीं गए हैं, उन दोनों में से कोई भी बाजार नहीं गया है, यहाँ हम both of का इस्तेमाल नहीं करेंगे, यानी कि नेगेटिव में इसका इस्तेमाल हम नहीं करेंगे, सिर्फ पॉजिटिव में करेंगे और सिर्फ दो ही लोग होने चाहिए। जब भी आप both of बोलेंगे तो ऑफ के बाद यू बोल सकते हैं, जैसे आपके सामने दो लोग हैं तो both of you कह सकते हैं, both of us कह सकते हैं, जैसे अगर हम दो हैं तो बोलेंगे both of us, both of them कह सकते हैं, उधर अगर दो लोग हैं तो both of them कह सकते हैं, या हम ऐसे कह सकते हैं both of the और द करके नाम ले सकते हैं, both of the boys, both of the books, both of the dictionaries, ऐसे करके बात कर सकते हैं। या हम your, his, माई ऐसे करके भी कह सकते हैं कि both of your friends, ऐसे भी कह सकते हैं गाइस। तो ये आपका हो गया both of, और इसके साथ हमेशा प्लूरल वर्ब ही आता है, यानी कि इज नहीं आएगा, आर आएगा, वाज नहीं आएगा, वर आएगा, तो प्लूरल वर्ब का इस्तेमाल हमें करना है। जैसे यहां है कि both of you are disturbing me, यानी कि तुम दोनों, both of you का मतलब है कि तुम दोनों मुझे डिस्टर्ब कर रहे हो, तो यहां पर हमने आर लगाया है, इज नहीं होगा। कॉमन सी बात है, सबको पता है, लेकिन जब इधर देखेंगे neither of तो पता चलेगा गाइस। अब देखिए both of them have gone to market, यानी कि वे दोनों, both of them, वे दोनों कहां गए हैं, बाजार गए हैं, तो हैव आया है प्लूरल वर्ब। देखिए both of us are studying, यानी कि हम दोनों पढ़ाई कर रहे हैं, both of us are studying. Both of the books, the लगाया हमने, both of the books are expensive, यानी कि दोनों ही जो किताबें हैं वो एक्सपेंसिव है, महंगी है। एक और है both of your friends are dancing, यानी कि दोनों ही जो तुम्हारे दोस्त हैं वो डांस कर रहे हैं। तो both of में तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब आते हैं neither of कि neither of क्या है, इसका इस्तेमाल हम कैसे करेंगे। गाइस जैसे आप neither of के बारे में सोचेंगे तो याद रखिए कि दोनों में से कोई नहीं, यानी कि सिर्फ नेगेटिव को दिखाता है। दो होने चाहिए लोग, कहीं भी दो लोग हो, हमें बोलना है दोनों में से कोई भी काम नहीं कर रहा है, दोनों में से कोई भी स्कूल नहीं जा रहे हैं, दो की बात हो रही है और दोनों में से कोई भी नहीं, मतलब दोनों ही नहीं कर रहे इस काम को, तो वहां पर हम both of ना बोल करके neither of का इस्तेमाल करते हैं नेगेटिव में। एक बस कैच यहां पर यह है, आपको ध्यान देना है कि आपको इनके साथ सिंगुलर वर्ब लगाना है, क्योंकि आपको आदत है both of यू आर, लेकिन यहां पर neither of यू इज. सुनने में अजीब लग रहा होगा कि यू इज, यू के साथ इज, वो यू के साथ इज नहीं, वो neither of का रूल ही है। तो याद रखिएगा कि आपको सिंगुलर वर्ब लगाना है, यानी कि आप neither of बोले, जो यू अस देम बोले, सिंगुलर वर्ब आना चाहिए उसके बाद, फिर आप जो भी वर्ड है बोलिए। जैसे neither of you is studying, अब देखिए यानी कि तुम दोनों में से कोई भी नहीं पढ़ रहा है, neither of यू, कोई नहीं पढ़ रहा है तुम दोनों में से, तो neither of you is studying, are नहीं होगा। लोग सोचते हैं कि यू है तो यू के बगल में आर होगा, ऐसा सोच करके वो आर लगाते हैं, और जब इस तरह की जो कॉमन एरर्स आते हैं वो ऐसे ही आते हैं गाइस, क्योंकि आपको जो लगता है वो होता नहीं है। दिक्कत ये है, आपको लगता है ठीक तो है आर आना चाहिए, इज तो आपको गलत लग रहा है, बट इज ही सही है यहाँ पर। अब देखिए neither of us goes there daily, यानी कि हम में से कोई भी वहां रोज नहीं जाता है। neither of अस, यहाँ गोज है, गो नहीं है, क्योंकि सिंगुलर वर्ब को दिखाना है। क्लियर है? और अलग से भी कोई डोंट डजेंट नहीं लगेगा, नीदर अपने आप में नेगेटिव है गाइस, तो neither of us goes there daily, हम में से कोई भी वहां रोज नहीं जाता है। एक और देखते हैं, neither of the children wants to play here, यानी कि मान लीजिए दो बच्चे, आपने बोला neither of the चिल्ड्रन, उन दोनों बच्चों में से जब भी आपको neither of दिखाई दे तो दो की ही बात हो रही है, यानी कि चिल्ड्रन बहुत सारे हैं, दो ही है, उन्हीं दोनों की बात हो रही है कि दोनों में से कोई भी काम नहीं कर रहा है भाई। तो neither of the children wants to play here, दो बच्चे हैं, दोनों में से कोई भी यहाँ खेलना नहीं चाहता है, ये है। एक और देखिए, neither of your sons, मान लीजिए आपके दो बेटे हैं और दोनों में से कोई भी नहीं स्पीक्स in english, दोनों में से कोई भी अंग्रेजी में बात नहीं करता है, तो neither of का बोलेंगे। दोनों करते हैं तो both of your चिल्ड्रन, यानी कि आपके दोनों बच्चे जो है, both of your kids, both of your sons speak, वहां प्लूरल होगा, लेकिन यहां पर neither of में स्पीक्स, यानी कि सिंगुलर का आपको इस्तेमाल करना है। तो क्लियर है गाइस, neither of नेगेटिव के लिए और सिर्फ दो लोगों के लिए, both of पॉजिटिव है, पॉजिटिव सेंटेंस में यूज होगा और यहाँ भी दोनों के लिए यूज होता है। इसके साथ प्लूरल वर्ब लगता है, लेकिन इसके साथ सिंगुलर वर्ब लगता है। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. अगर आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फ्रेंड्स। Thank you guys.